इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि जनाबे वाला दूसरा मेजर सर्च इंजन कौन सा है, साई स्पेस। साई स्पेस, साई स्पेस क्या करता है, डिस्कवर करता है, रीड करते हैं, राइट करते हैं आप एक ही जगह पे, ठीक है। इसका पुराना नाम था टाइप सेट, ठीक है। तो टाइप सेट की वेबसाइट पे जाके ये आपको मिलेगा। मैं आपको अभी इसकी तरफ लेके चलता हूँ, and then we will see it together. ये आपको स्क्रीन नजर आ रही है जी यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ साई स्पेस और आप देखिएगा क्या होता है। साई स्पेस आ गया। वो ये खुद कह रहे हैं कि we are at this domain until 2023। मैंने कहा ठीक है, ले जाओ मैं वहां। तो ये है जी साई स्पेस, राइट। इस पे ऑलरेडी मैंने साइन इन किया हुआ है, अगर आप साइन इन नहीं है तो इस पे साइन इन कर लें अपना गूगल क्रोम के साथ, तो ये आपको बहुत अच्छी किस्म की इंफॉर्मेशन देने वाला है। And this is one of the major search engines जो एआई को बहुत कमाल यूज करता है। इसकी अपनी एक्सटेंशन भी है को पायलट की, SciSpace Copilot, and that's this one Copilot SciSpace. ये बहुत आला तरीके से काम करती है and then we are going to see कि ये किस तरीके से हमें हेल्प आउट करने वाली है, ठीक है जी। आप जरा इसमें लॉग इन कर लें। बेस्ट पेपर वो होते हैं जिनकी साइटेशन ज़्यादा होती है। क्वेश्चन आ रहा था, आप साई स्पेस में जब लॉग इन करेंगे ना गूगल के थ्रू, बिल्कुल साइन अप करेंगे, अक्सर औकात होता है साइन अप विद गूगल आ जाता है, तो आप वहीं से कर सकते हैं। तो आप इसका साइन अप करें। साइन अप करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से नजर आएगी ये वेबसाइट, ठीक है। इसमें आप अपनी पीडीएफ डाल के उससे रिलेटेड पेपर भी निकाल सकते हैं। अपना पीडीएफ अपलोड करो, उससे रिलेटेड भी सर्च करो, या आप क्या करते हैं, search the largest scientific corpus data, corpus data in the world. Let's see ये कैसे काम करता है और रिसर्च पेपर को बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए हमें कैसे हेल्प आउट करेगा। होम पे जाएंगे तो होम है, लाइब्रेरी पे जाएंगे तो आपने अगर कोई काम यहाँ पे किया हुआ है ऑलरेडी तो उसकी लाइब्रेरी बनी हुई है। अगर साइटेशन जनरेटर पे जाएंगे तो this can create citation based on any URL, ये आपको साइटेशन खुद बना के देगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। और फिर पैराफ्रेजर है, इसी के अंदर ही पैराफ्रेजर है, जो एक टूल बड़ा मशहूर है जमाना, क्विल बोट, अगर किसी को नहीं पता, आप कोई सेंटेंस यहाँ पे लिखते हैं लाइक दिस वन, इसको आप पैराफ्रेज कर सकते हैं लाइक दिस वन, चेक कीजिएगा।
ये वही चीज डिफरेंट सेंटेंस में आपके पास आ गई है। Artificial intelligence is a fast growing discipline of computer science that create intelligence machine and that can perform human activities. Artificial intelligence is swiftly expanding discipline within computer science is responsible for the creation of intelligent machine and so on and so forth. Plagiarism removed simply. ठीक है? So this is a Quillbot type of software जिसके अंदर आप कोई भी चीज डाल के उसको आप चेक कर लेंगे। जो लोग चैट में लगे हुए हैं मेरी बातों पे गौर कर लें, चैट आप क्वेश्चन अपने सेव कर लें, मैं जब क्वेश्चन आंसर में जाऊंगा तो फिर आपको बता दूंगा। देन एआई डिटेक्टर, इस चीज से लोग बहुत घबराते हैं आजकल कि यार अगर हमने एआई यूज की अपनी रिसर्च के अंदर तो एआई डिटेक्ट करने के टूल भी आ गए हैं, तो क्या ये प्लेजरिज्म काउंट होगा? लेट्स सी, ये इनपुट है एक, इसको मैं एनालाइज करता हूं तो यहाँ पे एआई डिटेक्टर आपको बता देगा कि एआई डिटेक्शन रिपोर्ट कैसे बनती है। फॉर एग्जाम्पल ये कहता है कि एसेंशियली ये ह्यूमन टेक्स्ट है, ठीक है। कैसे बताता है ये इनके एल्गोरिथम ट्रेंड है, तो ये बता देंगे कि लो एआई यूज की है, मॉडरेट की है, हाई एआई की है। क्यों? क्योंकि जिस बेस पे रूल्स पे एआई काम करती है उन्हीं रूल्स को एआई डिटेक्टर टेस्ट करते हैं कि क्या इसमें वो रूल्स अप्लाई हुए हैं कीवर्ड्स के बाकी चीजों के, तो उस बेस पे वो डिटेक्ट करते हैं। तो ये मशीन लर्निंग की चीज़ है, इसके ऊपर मैं ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करता, लेकिन आप साई स्पेस के अंदर एआई डिटेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। और रही बात कि आपने अगर कोई काम किया तो आप कैसे चेक करेंगे, तो you can actually upload this PDF here. यहाँ पे जो भी आपका काम है तो ये उसको एनालाइज कर देगा कि एआई कितनी यूज हुई है, राइट। समझ आ रही बात की? इस वजह से मैंने बोला था कि आपने ह्यूमन टच देना है इसके अंदर। Let's go to the home page. अब हमने सर्च करना है पेपर्स के लिए। मैं सेम साइनैप्स में जो लिखा था डेटा Science एंड एग्रीकल्चर, मैं कॉपी पेस्ट करता हूं यहां। आप चेक करें कि मैंने अभी लिखना स्टार्ट किया है, it start showing me some papers, right. मैं इस पे क्लिक करता हूं सर्च पे, ये रहे जनाब इनके पेपर, और जो पीडीएफ में <clears throat> पेपर्स अवेलेबल हैं, शो पेपर्स विद पीडीएफ, वो वही आएंगे सिर्फ। यानी कि आपके पास डायरेक्ट पीडीएफ पेपर्स की अगर आपने लेनी है तो आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे, it will only cumulate those papers जिनकी पीडीएफ है, और आप फुल टेक्स्ट पे क्लिक करके वो पीडीएफ ले लेंगे। So this is the best way. लेकिन आप इसको ओपन रखें, आप यहाँ पे भी साल, type, author, institution, topic and journal, conference सारा कुछ कर सकते हैं। न्यूएस्ट लेने हैं तो आप यहाँ पे साइटेशन काउंट, न्यूएस्ट फर्स्ट ये भी देख सकते हैं। तो बेस्ट पेपर अपने फील्ड के निकालने हैं तो साइटेशन काउंट पे क्लिक कर दें। जिस पेपर की साइटेशन ज्यादा है वो बेस्ट पेपर होते हैं ऑब्वियसली। अब इस पेपर की कितनी साइटेशन है, 12,721, और ये पेपर 1969 का है, 1969 का।
ठीक है। So you need to do another thing, years के अंदर जाके लास्ट तीन सालों की साइटेशन काउंट पे क्लिक करें। जो करंट जिंदा साइंटिस्ट हैं, मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि उनके फिर आपके पास पेपर्स आएंगे। जिंदा से मुराद मैंने इस वजह से बोला, बाकी मौत बरहक है, हर किसी को आनी है। I am just saying कि जो अवेलेबल हैं, काम कर रहे हैं। सो तीन सौ इक्कीस साइटेशन वाला ये पहला पेपर है विच कैन हेल्प यू। आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं, साइट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, you can do a lot of things. ये इतने साइंटिस्ट का पेपर है, अठाठ अड़सठ जिसे हम बोलते हैं, सिक्सटी एट ऑथर्स ने ये पेपर लिखा हुआ है। So this is how it works. समझ आ गई बात की जी? ये क्यों अच्छा है? क्योंकि इसमें फर्दर ऑप्शंस आ रही हैं आपके पास, राइट? और आपने अगर इसको सेव किया है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं सेव पे क्लिक करता हूँ तो ये मैं अपनी न्यू कलेक्शन एक बनाऊंगा, इसको मैं बोलूंगा डेटा Science इन एग्री। ये इसके अंदर मैंने क्रिएट की है, ये डेटा Science इन एग्री के अंदर मैंने इसे सेव कर लिया। और लाइब्रेरी पे जाऊंगा तो मेरे पेपर की कलेक्शन बनी हुई है, ये वाला मेरा पेपर है जी। तो आप इसी के अंदर ऑनलाइन अपने पेपर्स को सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अपनी लाइब्रेरीज बना सकते हैं, which will be helpful at the end. समझ आ गई जी साई स्पेस की? क्या ख्याल है? तो काम बना साई स्पेस से। Let's do another thing. SciSpace की जो को पायलट है ये कैसे काम करती है? मैं यहाँ पे कोई एक पेपर के ऊपर क्लिक करता हूँ, ये एक पेपर है जी हमारे पास, ठीक है। इसके ऊपर साई स्पेस की को पायलट जो हमारे पास है क्रोम एक्सटेंशन, जो यहाँ पे क्लिक करने से आपके पास आ जाएगी, यहाँ पे क्लिक करने से, ठीक है, समझ रहे? को पायलट मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो इस तरीके से आपको ये एक्सटेंशन आप इंस्टॉल कर लेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे देखें जी हमारे पास ये को पायलट आ गई है। अब आप देखिएगा इसका मजा, ये पेपर के ऊपर हूं मैं, पेपर की वेबसाइट पे हूं। Now comes the best part of AI, related paper मुझे निकाल दो। स्टार्टेड सर्चिंग, उन्होंने बोला कि जी हम अभी नहीं निकाल सकते। ये भी बेस्ट पार्ट है कि अभी ये डेवलपमेंट के अंदर है। मैं दोबारा से जाता हूं वापस इस पे और यहाँ पे हम लिखते हैं explain abstract in two lines, let's see. ये पेपर का एब्स्ट्रैक्ट उसने पूरे का पूरा एक्सप्लेन कर दिया राइट साइड के ऊपर, ठीक है। मैंने फिर इस पे क्लिक किया, मैं कहता हूं what are the contribu-, what are the contributions of this papers, paper, उसके बारे में बताएगा। बाय द वे ये डेवलपमेंट के अंदर होते हैं कुछ टूल, इस वजह से वो कुछ प्रोजेक्ट के जो उनके काम है वो नहीं कर पाते। तो ये इसने बता दिया कि ये प्रोजेक्ट कैसे कंट्रीब्यूट करता है ये पेपर। देन आप पूछते हैं लिटरेचर सर्वे या summarise introduction of this paper.
ये आपने सिर्फ ये लिखा है, ये पूरे का पूरा इंट्रोडक्शन समराइज करके दे देगा which you can use in your paper later on. ठीक है, ये पूरे का पूरा पेपर समराइज होके आया इंट्रोडक्शन का पार्ट जो है। And if you click it here, आप कह सकते हैं कि methods use in this paper, उसने की आपको दे देनी है कि मेरे पास कौन से मेथड यूज हुए हैं। बाय द वे ये जीपीटी या लार्ज लैंग्वेज मॉडल जो है उन्हें यूज करके ये सारा एनालिसिस हो रहा है। ठीक है, देन यू कैन से कि हमारे पास लिमिटेशंस क्या हैं इस पेपर्स की। इससे हमें क्या पता चलता है आपकी रिसर्च गैप का, कि जो एक साइंटिस्ट ने काम नहीं किया तो हम इस पे काम करेंगे। वो राजपाल यादव कहता है ना कि हम हमको सब आता है। वो एक और था बंदा जो कहता था अपनी यहाँ का जयकांत शिकड़े है, तो ये जयकांत शिकड़े इस, इस चीज का बनना हो तो आप गैप ऐसे सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये रिव्यू आर्टिकल है जिन्होंने भी लिखा है और उसके ऊपर ये सारा काम हो रहा है, राइट। तो आप बहुत काम कर सकते हैं इस पे। ये सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी लिखे हुए हैं। Future suggestion in this paper, suggested in this paper, जो फ्यूचर आउटलुक थी, तो आपको पता है ना पार्ट्स ऑफ रिसर्च आर्टिकल या रिव्यू आर्टिकल, वो सारे के सारे यहाँ पे आप उनको एनालाइज कर रहे हैं। लें जी, उन्होंने बताया हुआ है कि ये काम नहीं हुए वो कर लें। अब ये क्यों नहीं काम कर रहा, find related papers, I don't know about that, maybe there is something wrong with this. हम इसको थंब डाउन देते हैं ताकि उन्होंने पता चले कि गलत कर रहे हैं काम। So this is how you can use one of the Copilot extension. अब इसका मजा कब आता है, मैं आपको स्ट्रेटजी बताने लगा हूँ। मैंने अपने पास लाइब्रेरी में ये पेपर ओपन किया हुआ है, ये वाला, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं इसके फुल टेक्स्ट पे क्लिक करके इसको ओपन टैब कर लेता हूँ। ये मेरे पास एक पीडीएफ में भी पेपर आ जाता है। ठीक है, अगर इसकी डीओआई पे आप क्लिक करें तो आपके पास ये पेपर का लिंक आ जाएगा। Let me see, otherwise we can see here के समराइज इंट्रोडक्शन अगर करें तो क्या होता है, तो ये यहीं पे काम करना स्टार्ट कर देगा आपके पास। ठीक है, तो आपने जो लाइब्रेरी बनाई हुई है उसी के अंदर ही उसको आप सर्च करना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, फिर आप इससे बातें भी कर सकते हैं खुद भी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इससे कुछ पूछना चाहूँ या मैं कोई अपना पेपर अगर इसमें निकालूं, लेट मी सी, मैं गूगल स्कॉलर पे जाता हूँ, यहाँ पे अपनी प्रोफाइल पे जाता हूँ, ईयर्स, ये वाला हमारा पेपर है, एक कॉपी करता हूँ, यहाँ पे गया, इसमें पेस्ट किया, एंटर किया। अगर ये ना ना आया मैं फिर इससे नाराज़ हूँ, बल्कि ये था हमारा पेपर ही नहीं आया इसके अंदर, वो यहाँ पे आ रहा है।
ठीक हो गया, ये आ गया जी मेरा पेपर। यहाँ पे मैं को पायलट पे क्लिक करता हूँ। को पायलट का मतलब होता है कि आपके साथ जो ड्राइविंग सीट पे बैठा हुआ पायलट है, और ये गेटिंग रेडी का मतलब है ये एनालाइज कर लिया इसने पूरे का पूरा मेरा पेपर का टेक्स्ट। ठीक है, ये एक पेपर है जो रिसेंटली हमने पब्लिश किया मेटा एनालिसिस का। अब इसके लिमिटेशंस पे अगर मैं जाऊं तो ये वो सारा कुछ बताता रहेगा, लेकिन if I want to ask some specific question it will answer in that way. For example, how many studies were used in this paper? 146 peer review articles, पूरे डेटा को एनालाइज करके उसने आंसर दे दिया। मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है पेपर, आई कैन अंडरस्टैंड कि ये जो आंसर्स आ रहे हैं पूरे पेपर से आ, ठीक है, समझ आई बात की? सो आप पेपर्स के साथ ऐसे बातें कर सकते हैं, and this copilot will help you to write your review of literature. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसकी बात करूं कि explain abstract in 250 words, let's see ये क्या करता है। It's taking time, और तो कुछ नहीं कर रहा फिलहाल। नहीं जनाब, आपका आंसर रेडी है। और यूजुअली क्या होगा, आप इसको कॉपी करें, let's do go another way, AI detector में जाते हैं हम, इसमें पेस्ट करते हैं, एनालाइज करते हैं। 27% एआई डिटेक्ट हुई है जी, फाइन है, कोई मसला नहीं है। लेकिन उन्होंने बोला है ओवरवेलमिंग एआई, तो डिटेक्ट हो सकती है एआई, लेकिन अगर आप 3 से 4 टूल यूज करेंगे then it will be fine. ठीक है, इसको रिफ्रेश कर लें आप और आप फिर दोबारा से चीज़ों को मेंटेन कर सकते हैं। So this is how it works. AI कोई रोला नहीं है, हर जर्नल ने बोला हो कि एआई आप यूज कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने ये बोला कि आप एज एन ऑथर नहीं लिख सकते, तो आप इससे हेल्प ले सकते हैं, right. This is how it works. So ये था जी SciSpace, which is going to change the world of review of literature या Literature Review और डिस्कशन और बाकी चीजें। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये रिजल्ट और डिस्कशन में आपको कितना हेल्पफुल साबित होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम मूव करते हैं अगली एक्सटेंशन पे, और साइस्पेस को मैं यहाँ पे रोकता हूँ।